नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, इस समय स्पेन के लिनारेस में स्पैनिश लीग चल रही है, डिवीजन लीग चल रही है और उसमें भारत के आर Praggnanandhaa भाग ले रहे हैं। Praggnanandhaa विश्व कप में उन्होंने अपना आखिरी क्लासिकल मुकाबला खेला था जब वो कार्लसन के साथ फाइनल खेल रहे थे विश्व कप का, और उस फाइनल के बाद ये स्पेनिश लीग से उन्होंने क्लासिकल मुकाबले में फिर से वापसी करी और क्लासिकल मुकाबले में डिवीज़न लीग में लगातार पहले दो मुकाबले जीतते हुए Praggnanandhaa ने विश्व रैंकिंग में और छलांग मारी है। अब विश्व रैंकिंग में Praggnanandhaa जो है वो सत्ताईस सौ पैंतीस दशमलव जीरो मतलब सत्ताईस सौ पैंतीस अंकों के साथ सोलहवें नंबर पर है। आ, दो राउंड के बाद तीसरा राउंड उनका ड्रॉ रहा है और चौथा राउंड जब मैं इसमें ये वीडियो बना रहा हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो वहाँ पे लाइव दिख रहा है, आ, तो वो उनका गेम जो है चौथे राउंड का चल रहा है अलेक्सेंको के साथ। तो ओवरऑल स्थिति ये है कि अगर आप देखें तो धीरे धीरे Praggnanandhaa अब वर्ल्ड टॉप फिफ्टी से बहुत ज़्यादा दूर नहीं रह गए हैं और अगर आप वर्ल्ड सॉरी वर्ल्ड टॉप टेन से ज़्यादा दूर नहीं रह गए हैं। और अगर आप वर्ल्ड वर्ल्ड टॉप टेन में नज़र डालेंगे तो भारत के दो खिलाड़ी हैं, गुकेश एंड Viswanathan Anand जी। यूएसए के तीन खिलाड़ी हैं, रशिया का कोई भी खिलाड़ी नहीं है। एक समय हुआ करता था जब रशिया के तीन तीन चार चार खिलाड़ी वर्ल्ड टॉप टेन के अंदर होते थे। और Praggnanandhaa अगर वर्ल्ड टॉप टेन के अंदर जाते हैं तो आप समझ सकते हो कि यूएसए को या तो पीछे छोड़ के या यूएसए के बराबरी में भारत जाके खड़ा हो जाएगा अपने ही टैलेंट के दम पे, मतलब भारतीय के भारत में ही जन्मे खिलाड़ियों के दम पर। खैर हम नज़र डालेंगे Praggnanandhaa के एक मुकाबले के जिसमें उन्होंने रूस के निकिता वितिगोव को हराया। वितिगोव जो है वो टू सेवन वन नाइन के बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रैंड मास्टर हैं, एक अच्छे प्लेयर हैं, विश्व कप के सेमीफाइनलिस्ट रह चुके हैं। तो आइए देखते हैं आ, ये मुकाबला Praggnanandhaa वर्सेस वितिगोव। Praggnanandhaa सफ़ेद मोहरों से खेल रहे थे। Praggnanandhaa ने ई फोर खेल के शुरुआत करी, E four, E five, knight F three, knight C six, Italian एक बार फिर से देखने में आया जो कि बहुत यूजफुल है इस समय। D three, knight F six, C three, D six. और यहाँ पर जो मेन लाइन्स हैं, जैसे कि अगर आप मानेंगे कैसल खेला जाता है, बिशप बी थ्री है, नाइट बी डी टू है, एच थ्री है, बी फोर है, ये सब बहुत पॉपुलर लाइन है। लेकिन Praggnanandhaa ने चुना बिशप जी फाइव, जो कि Praggnanandhaa इससे पहले भी इस्तेमाल करते रहे हैं। Praggnanandhaa के खास दोस्त अर्जुन इरगासी इसका इस्तेमाल कर करते रहे हैं, अलीरेजा फिरोजा इसके लिए बहुत फेमस हैं। तो बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं, गुकेश खुद, जो सारे जो यंग जनरेशन के प्लेयर हैं सब के सब इस लाइन का इस्तेमाल करते हैं बिशप जी फाइव का। Okay, H six, bishop H four, यहाँ पर ए सिक्स किया आपने, डार्क कलर के बिशप के लिए जगह बनाई, बी फाइव के लिए स्पेस बनाया, नाइट बी डी टू यहाँ पर डेवलप किया Praggnanandhaa ने, तो बिशप ए सेवन पीछे खींच लिया यहाँ पर, किसी भी तरह के टेम्पो बी फोर वगैरह से खुद को दूर रखते हुए बी फोर डी फोर से कैसल किया यहाँ पर Praggnanandhaa ने, अपना डेवलपमेंट कंप्लीट किया। तो यहाँ पर निकिता खेलते हैं G five, bishop G three, bishop G four. अच्छा, यहाँ पर एक मैच हुआ था प्रज्ञानन्दा और विदित गुजराती के बीच। ये मैच हुआ है आ, मेरे ख्याल से 2023 सितंबर में ही मैच हुआ है ये। और ये ये जो मैच खेला गया है इसमें प्रज्ञानन्दा ने एच थ्री किया था और ये गेम फिर आगे बढ़ा था, एच थ्री इस तरीके से करके गेम आगे गया था। ये टाटा स्टील रैपिड में ही, मतलब कुछ दिन पहले ये मैच हुआ है। लेकिन इस मैच में प्रज्ञानन्दा ने किंग एच वन खेल के एक नई चाल खेली। हालांकि ये मैच एक दो मैच है डाटाबेस में। Queen D seven, B four किया यहाँ पे प्रज्ञानन्दा ने, क्वीन साइड से स्पेस लिया, कैसल किया यहाँ पे वितुगोव ने। तो अब प्रज्ञानन्दा पहले खेलते हैं एच थ्री और ये एच थ्री जो है वो नॉवेल्टी। अब एच थ्री थोड़ा देर से आया, आप प्रकार एक प्रकार से आप ऑफर कर रहे हो कि अगर आप ये वाला एच थ्री जो है, ये वाला जो पॉन है, अगर आप मार के कुछ सेक्रीफाइस करना चाहें, बट वहाँ पे कुछ हो नहीं रहा तो आपको पीछे हटना पड़ेगा। Bishop H five, now A four, queen side से और स्पेस लेने की कोशिश की, रुके ईट लेकर क्या है निकिता यहाँ पर, तो क्वीन सी टू। अब इस पूरे गेम में अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक तो क्वीन साइड से अच्छा खासा स्पेस जो है वो लेने की कोशिश है यहाँ पर प्रज्ञानन्दा की। दूसरा, अगर आप किंग साइड, मतलब बाकी सब तो ठीक ही ठाक लग रहा है दोनों से, लेकिन अगर किंग साइड आप थोड़ा देखोगे तो ये पॉन स्ट्रक्चर की वजह से ये राजा पर आपको थोड़ी सी वीकनेस जो है वो नजर आएगी। यहाँ पर बिशप जी सिक्स किया तो, और शायद वो जी फाइव का जो वीकनेस है उसको रिकवर जो है वो डार्क लाइट कलर का बिशप ही करता है, लेकिन वो बिशप वहाँ पे ज़्यादा यूजफुल नहीं है। तो अब नाइट डी एट, और यहाँ पे सबसे पहले प्रज्ञानन्दा ने किया B five, A B five, rook B five, इन्होंने किया सी सिक्स, रुक बी वन वापस आता है, किंग जी सेवन खेलते हैं। और पिछली कुछ चालें में आप देखोगे जैसे ब्लैक अपने जो किंग साइड का एरिया उसको कवर करने की कोशिश कर रहा है, वहाँ पे पीसेस लेकर के आ रहा है, जगह बना रहा है, रुक को पीछे से लाए ताकि वो जो वीकनेस दिख रही है उसको कवर हो सके। और अब यहाँ पर प्रज्ञानन्दा जो है, जो उनका तरीका है खेलने का, वो खेलना शुरू करते हैं। और यहाँ पे प्रज्ञानन्दा एक पॉन सेक्रीफाइस देते हैं, वो खेलते हैं D four, E into D four, और यहाँ पे प्रज्ञानन्दा खेलते हैं बिशप डी थ्री। अब आप बोलोगे यार ये बिशप डी थ्री से एक्चुअली में हो क्या रहा है, क्योंकि अभी एक्चुअली में अगर ये डी सी थ्री मार देते हैं तो क्वीन सी थ्री के बाद ये पोजीशन जो है वो वाइट के लिए अच्छा है। The reason ये है कि नाइट ई सिक्स और नाइट सी फोर के बाद ये पॉन आपके लिए बचाना बहुत मुश्किल है, और अगर आप आगे बढ़ के आपने ई फाइव का स्क्वायर सरेंडर किया तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी पोजीशन बन जाएगी वाइट के लिए। तो जब इन्होंने बिशप डी थ्री खेला प्रज्ञानन्दा ने, तो यहाँ पे बेस्ट मूव जो एनालिसिस में है वो है नाइट एच फाइव, लेकिन यहाँ पर वितुगोव ने खेला नाइट ई सिक्स, प्रज्ञानन्दा ने यहाँ पे ई फाइव किया। ओके, अगर आप मारते हैं तो नाइट ऊपर आ रहा है, फिर डी फोर पे तो वैसे ही प्रेशर बन ही रहा है और राजा का पोजीशन और खुल सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने खेला नाइट एच फाइव, प्रज्ञानन्दा ने बिशप जी यहाँ पर एक्सचेंज किया, राजा को थोड़ा सा और ओपन अप किया।
और यहाँ पर ई डी सिक्स से अपना जो है पॉन पहले तो रिकवर किया। अब आप देखोगे पोजीशन को ध्यान से, जरूर ये एफ फाइल ओपन हुई है, बट राजा की पोजीशन एक बार फिर से आप कंपेयर करोगे तो ब्लैक का जो किंग है, काले का जो राजा है, वो थोड़ा मुश्किल में नजर आता है आपको। साथ ही साथ ये जो डी सिक्स का पॉन है because of rook into B seven threat, वो फिलहाल आप उसको टच नहीं कर सकते। तो उन्होंने नाइट जी थ्री खेला, F into G three, knight D eight खेला, पीछे हटे, रुक को खोला एक प्रकार से सामने। सो नाइट सी फोर यहाँ पर लेकर के आए डी सिक्स को प्रोटेक्ट करते हुए, यहाँ पर बी फाइव खेला। So A into B five, C into B five, knight A three, B five के पॉइंट पर अटैक, जी फोर किया निकिता ने यहाँ पे। अब एक्चुअली में हो ये रहा था कि जिस तरह से थोड़ी देर में वाइट के पीसेस खुल रहे हैं लगातार और पॉन जो है जिस तरह से जो है बोर्ड पे जा रहे थे, ये साफ लग रहा था कि उनके पीसेस के बीच में कोऑर्डिनेशन नहीं है और राजा यहाँ पे कमज़ोर पड़ सकता है। तो उन्होंने थोड़ा सा स्ट्रक्चर डैमेज करने की कोशिश की और क्वीन को एक्टिवेट किया, queen G four. But after C D four यहाँ पर पहले तो मारा, अभी बी फाइव का पॉन मर रहा है, इन्होंने खेला बी फोर, तो knight H two good move, queen पीछे हटता है, डी सेवन। Now Praggnanandhaa जाते हैं ये परफेक्ट एंड गेम की तरफ, क्वीन सी सेवन से एक्सचेंज करते हैं। तो एक्चुअली हुआ ये कि जब ये पोजीशन सडनली से, खासतौर पे इस पोजीशन के बाद से जिस तरह से प्रज्ञानन्दा ने पोजीशन ओपन की है, मैं इसको एक बार फिर से इसलिए आपको बता रहा हूँ कि जो समझ है प्रज्ञानन्दा की, जब पीसेस ओपन होंगे तो किसका पोजीशन बेहतर होगा, किस तरह का एंड गेम आएगा, ये उनको पहले से ही साफ साफ जो है वो दिख रहा है। और यही एक रीज़न है कि जब पोजीशन लगातार ओपन हो रहा है तो उसके बाद प्रज्ञानन्दा जो है वो उस मजबूत एंड गेम की स्थिति में आते हैं जो सामने वाला हैंडल नहीं कर पाता। यहाँ पर सी सेवन पहुँच पहुँच जाता है, नाइट ई सिक्स, तो नाइट बी फाइव, रुक एक्सचेंज होता है, knight F one, bishop D four मारते हैं, बट नाइट डी सिक्स। और ये पोजीशन ऐसा आया कि यहाँ पर वो जो सी सेवन का पॉन था उसके बदले आपको रुक देना पड़ेगा, तो उन्होंने नाइट सी सेवन खेला, यहाँ पर एक्सचेंज हुआ और एक्सचेंज अब यहाँ पे प्रज्ञानन्दा हो गए। दोनों पॉन एक साइड थे, चांसेस थे कि ब्लैक बराबरी कर ले, ये थर्टी एट मूव थी, बट इसके बाद काफ़ी मैच चला। धीरे धीरे प्रज्ञानन्दा ने अपने पहले किंग को इम्प्रूव किया, नाइट को इम्प्रूव किया, कोशिश करते रहे पहले कि कहीं से कुछ प्रोग्रेस हो जाए हो जाए। नाइट जी फोर, साठ सालों तक ऐसा लग रहा था कि जैसे निकिता जो है वो मैच को जो है वो संभाल लेंगे, बट नाइट ई फोर के बाद जब ये कट ऑफ हुआ, नाइट एच टू, खासतौर पे आई थिंक इसके बाद नाइट एफ सिक्स, यहाँ पे लगातार मैच धीरे धीरे दोनों साइड से पॉन आगे बढ़ रहे थे। जी फोर, प्रज्ञानन्दा ने कोई पॉन एक्सचेंज नहीं किया, वो लगातार मेंटेन कर रहे थे थर्ड रैंक को। और knight D six, king D three, knight F five, यहाँ पर इन्होंने खेला किंग एफ सिक्स, तो किंग ई फोर आ गया। अभी नाइट डी सिक्स खेलना पड़ा तो किंग डी फाइव आ गया, नाइट एफ सेवन गए तो रुक ई सिक्स से यहाँ पर चेक आ गया और ये पोजीशन जो है ऑलरेडी यहाँ पर जो है उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। एक्चुअली दिक्कत ये है इस पोजीशन में कि फ़िलहाल आप अगर फॉर एग्जांपल आप पीछे की तरफ हटते हैं यहाँ पर, तो इवन यहाँ पर ये जो है रुक ए सेवन आ जाएगा और फिर आप नाइट को पिन कर सकते हो। अब आपको बिशप जो है, आप अगर बिशप को कहीं हटाओगे तो यहाँ पर थ्रेट है, किंग के साथ ऊपर आ रहा है। और अगर आपने राजा मूव किया तो रुक इंटू एफ सेवन के बाद बिशप मर जाएगा। मतलब दिक्कत यह है कि एक पीस आपका मरना तय है यहाँ पर, ये चेक आएगी फिलहाल। और जैसे फॉर एग्जांपल आप सोचो कि चलो अभी आप मुझे बचाना है इस पीस को, बिशप को आप बचाना चाहो, आप बी एट वगैरह करोगे तो रुक बी एट आ रहा है। और अगर आप किंग के पास रखना चाहो, for example king F six, तो आफ्टर किंग ई सिक्स जो है वो नाइट मर जाएगा क्योंकि नाइट पिन है। तो इसीलिए इस पोजीशन पे जो है यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया। और अगर हाँ इस पोजीशन में अगर मान लीजिए कि कुछ ऐसा खेलने की कोशिश करेंगे तो वो डायरेक्ट चेक आएगी, किंग को आप नीचे लाएंगे, rook F seven, king F seven और किंग ई फाइव के बाद गेम खत्म हो जाएगा। तो Praggnanandhaa ने लगातार दबाव बनाया, टाइम से पोजीशन को ओपन किया और निकिता जो है Praggnanandhaa के एंड गेम के प्लान को नहीं समझ पाए वितुगोव, और Praggnanandhaa की ये शानदार जीत जो है उनको हासिल हुई। तो दोस्तों Praggnanandhaa का ये सफ़र जो है वो लगातार जारी है और हम इनके इस सफ़र में बीच बीच में जब भी वो कुछ परिणाम लेकर के आते हैं उस पर वीडियो जो है लेकर के आते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh जैन। जय हिंद दोस्तों।